आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली बहुत जादा टेस्टी मिठाई की रेसिपी ये रेसिपी आप एक बजरू ट्राय करिए इसे बनाना तो आसान है इसाथ में बहुत ज़्यादा सस्ती एक्तम चीप एस्ट मिठाई है और दिखने में बहुत बड़ी अलगती है तो आप यह मिठाई बनाके बजरूर ट्राय करें कोई नहीं कह सकता कि आपने केवाद दो समाल से बनाई है टेस्ट अमेजिंग और टेक्स एकदम सॉफ्ट तो चलिए फ्रेंट्स मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम यहां पे एक कड़ाई ले देंगे इसमें हम डा यह देखे आप देख सकते हैं जो ऊपर के छिलके हैं वह निकलने लगे हैं इसका मदब कि हमारी जो पीनट्स है वह अच्छे से भून चुके हैं आपको एकदम बढ़ी है अगर यह अच्छी रहेंगे फिर आपके मिठाई में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा तो यह कर देंगे और इसे हम अच्छे से रफ करते हुए इस तरीके से देखिया इनका जो चिलके हैं वह निकाल लेंगे इस तरीके से आप करेंगे तो इस चिलके बहुत ही आराम से निकल जाते हैं आपको बस रफ करते जाना है बाद में आप एक स्टेनर ले और इने अच्छे से पटक लें तो यह देखें यहां पर जो मूनफली है वह हमारी अच्छे से छिलके से अलग कर लिए यह देखें आप चाहें तो यह ने मिठाई बनाने से पहले फ्रिज में रख सकते या फिर अगर मूनफली अच्छे से ठंड हो गई तो डारेक्टली इने एक अब हम लेंगे चीनी तो यहां पर जो चीनी है वह हम लेंगे एक चोथाई कब यह देखें इतना बस आपको अगर जादा मीठा पसंद है तो आप यहां पर थोड़ी से चीनी की कौइंटिटी बढ़ा दे उससे आधाम पानी डाल देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से मेर्टों ने देंगे उसकी एक तार की चाषुणी बनने देंगे करिवन 5-6 मिनिट लगते हैं उसकी चाषुणी बनने में आप दम मूझ्फली का पव्ली आफब कर देंगे जाए Find review पॉलिथिन इसे अच्छे से ग्रेज़ कर लेंगे इससे एकदम बवफ्र बनेगी आपको ऑफ लिलियो से तैसे साफ पर लें कुछ इस तरीकल का हो जाएगा जैसे कि मिठाई थे मिठाइ की मिड्या मैह कुछ बहुत आश्या ने को इस तहरे चुछ लगये गे लिए अब हम कर लेंगे हैं ऑप को यह तो रनथровर करना होगा और इसके बाद आप इस तराके से घ्र tendon कर लें इसी हमारी जो बर्फी एकदम सॉफ्ट बनेगी बिल्कुल भी हाड नहीं होगी और यहां पर बर्फी तयार है अब हम चानी का बर्फ उपर से लगा देंगे चिसे दिखने में बिल्कुल मार्केट चैसी लगेगी जैसे कि हम मार्केट से मिठाई लाती है और इसके पीसित कड़ेंगे पीसित आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं आपको यहां चैक्तम बढरे самой जब एप इसे खाकर देखेंगे, पॉर जाते ही खुल जाएगे इस रंदन में आप यह मिठाई बना के जिरू ट्राइ करेगा आपके फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगी और अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लोगी तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं नेक्स्ट रेस्पी में तब त